हेलो my dear student, बेटा जितने भी ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने ट्वेल्थ कर लिया है और अब वो बी कॉम में एडमिशन लेना चाहते हैं या बी कॉम में एडमिशन ले लिया है, तो उनके मन में सबसे पहला प्रश्न यही आता है कि हम बी कॉम तो करने वाले हैं, लेकिन बी कॉम का syllabus क्या होगा? क्या बी कॉम में वही syllabus होगा जो हमने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा है, या कुछ अलग syllabus होगा, या किस यूनिवर्सिटी का क्या syllabus होगा? मेरे प्यारे बच्चे, फिलहाल 2021 से नई एजुकेशन पॉलिसी लगभग लगभग सभी यूनिवर्सिटी के अंदर लागू हो चुकी है और जब नई एजुकेशन पॉलिसी लागू हो चुकी है तो सभी यूनिवर्सिटी का, चाहे वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी हो, चाहे वो आगरा यूनिवर्सिटी हो, चाहे वो एपीजे अब्दुल कलाम यूनिवर्सिटी हो, चाहे वो MJPRU हो, CCS university हो या DU हो, सभी यूनिवर्सिटी के अंदर जितनी यूनिवर्सिटी हैं सभी के अंदर नॉर्मली क्या है, सेम syllabus एप्लीकेबल है। अब सभी यूनिवर्सिटी के अंदर syllabus क्या होता है बेटा, बिल्कुल सेम। अब बीकॉम की थोड़ी चर्चा करते हैं। बीकॉम होता कितने सालों का बेटा? आप सभी को पता है कि अगर बीकॉम करना है तो बीकॉम आपको करना होगा टोटल कितने, थ्री इयर्स के अंदर। जो बीकॉम होता है बेटा वो कितने इयर्स का प्रोग्राम है, थ्री इयर्स का प्रोग्राम है। बल्कि जो नई इकोनॉमिक पॉलिसी है, सॉरी जो नई एजुकेशन पॉलिसी है उसमें एक साल के लिए अलग है, दो साल के लिए अलग है, तीन साल के लिए अलग है। लेकिन फिलहाल हम अगर टोटल बीकॉम की बात करें तो बीकॉम हमारे पास होता है बेटा टोटल कितने, तीन साल का syllabus इसके अंदर होता है, तीन साल का ये प्रोग्राम होता है, जब first year, second year, third year करना होगा। और इन तीन सालों में बेटा आपको छह सेमेस्टर में एग्जाम देने होंगे। Semester one, semester second, first year हो जाएगा वैसे ही, सेमेस्टर थर्ड और फोर्थ सेकेंड ईयर होगा, सेमेस्टर फिफ्थ और सिक्स थर्ड ईयर होगा। यानी कि कुल मिलाकर आपको छह बार एग्जाम देने हैं, यानी कि छह सेमेस्टर में आपको बीकॉम को कंप्लीट करना है। थ्री ईयर का कोर्स है और इसमें हर छह छह महीने बाद का या छह छह महीने का एक सेमेस्टर होगा, हर छह छह महीने में आपको एक सेमेस्टर देना होगा बेटा। अब आते हैं भाई कि हमारे फर्स्ट सेम में, सेकंड सेम में क्या क्या syllabus होने वाला है। अगर हम बात करें बीकॉम के सेमेस्टर वन यानी कि फर्स्ट सेम के syllabus के बारे में चर्चा करें तो भैया फर्स्ट सेम का syllabus क्या है उसकी थोड़ी बात करते हैं। यहां पर आपके पास तीन पेपर आपको देने होंगे। पहला पेपर होगा बेटा इसके अंदर बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का। अगर बात करें तो फर्स्ट सेमेस्टर में आपके पास कुल मिलाकर पहला बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन जो आपको देना ही देना है। सर इसके अंदर क्या आता है, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में क्या आता है बेटा? जो आपने इलेवेंथ और ट्वेल्थ में बीएसटी यानी कि इलेवेंथ और ट्वेल्थ में बेटा जो आपने व्यवसायिक अध्ययन पढ़ा था वो इलेवेंथ ट्वेल्थ का व्यवसायिक अध्ययन इसके अंदर है, साथ में कुछ एक्स्ट्रा भी है, उसके syllabus की भी चर्चा भी करेंगे। तो पहला आपके पास जो पेपर होगा वो होगा किसका, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का। बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में syllabus लगभग लगभग सेम है जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ की बिजनेस स्टडी यानी कि व्यवसायिक अध्ययन थी।
दूसरा एग्जाम या दूसरा पेपर बेटा कौन सा होने वाला फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर, बिजनेस स्टैटिस्टिक्स का। ये स्टैट्स आपने कुछ इलेवंथ में पढ़ी थी, लगभग ये समझ के चलो सेवेंटी परसेंट जो आपने स्टैट्स, जो आपने सेवेंटी परसेंट स्टैट्स थी बेटा आपके पास या फिर सांख्यिकी थी, वो आपने पढ़ी थी बेटा इलेवंथ क्लास में। लगभग तीस परसेंट इसमें कुछ एक्स्ट्रा syllabus है जो सांख्यिकी के अंदर आपको पढ़ना होगा, उसकी भी चर्चा करेंगे बेटा, वो भी मैं आपको कराऊंगा और इसका कंप्लीट syllabus भी बेटा मैं आपको दिखाऊंगा। फिलहाल बात चल रही है कि है क्या क्या। पहला बीएसटी का एक एग्जाम होगा जो आपके, जिसके अंदर आपके पास व्यावसायिक अध्ययन का syllabus है। दूसरा बिजनेस स्टैटिस्टिक्स है, यानी कि व्यावसायिक सांख्यिकी है, इसमें लगभग सत्तर प्रतिशत वही है जो ग्यारहवीं क्लास में था, थोड़ा सा इसके अंदर एक्स्ट्रा है, उसकी चर्चा भी हम इसके अंदर करेंगे। तीसरा कौन सा इसके अंदर बेटा आपके पास सब्जेक्ट होगा, तीसरे सब्जेक्ट में आपको चॉइस मिलेगी। चॉइस है बिजनेस कम्युनिकेशन या इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर एप्लीकेशन। इन दो में से कोई सा एक सब्जेक्ट आप चुन सकते हो, इन दो में से कोई एक सब्जेक्ट आप चुन सकते हो, बिजनेस कम्युनिकेशन या इंट्रोडक्शन ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन। इसमें से जो चीज आपको अच्छी लगती है, अगर मैं बात करूं तो अगर आपको थोड़ा सा कंप्यूटर आता है, आपको कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज है, तब आप इंट्रोडक्शन ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन ले सकते हो। अगर आपके पास कंप्यूटर है और आपको कंप्यूटर की नॉलेज है तभी लेने में फायदा बेटा, और अगर आपके पास नहीं है तब आपको लेना क्या चाहिए बेटा, बिजनेस कम्युनिकेशन। बिजनेस कम्युनिकेशन व्यावसायिक संचार, ठीक है बेटा, व्यावसायिक संचार। इसमें व्यावसायिक पत्र क्या होते हैं, कितने प्रकार के व्यावसायिक पत्र होते हैं, कैसे पत्रों का आदान प्रदान किया जाता है, ठीक है, संचार क्या होता है, संचार में बाधाएं क्या क्या होती हैं, ठीक है, वो सारी चीजें हम बिजनेस कम्युनिकेशन के अंदर पढ़ेंगे। तो कुल मिलाकर तीन आपके ये एग्जाम होंगे। कुछ यूनिवर्सिटी बेटा ऐसी हो सकती हैं, वैसे ऐसा है नहीं, जिसमें एक पेपर उनका अपना एक्स्ट्रा हो सकता है। फिलहाल तीन ही आपको देने होंगे सेमेस्टर वन में आपके एग्जाम होंगे बेटा तीन। एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का, ये बिल्कुल सेम होगा व्यवसायिक अध्ययन की तरह से। दूसरा बिजनेस स्टैटिस्टिक्स का होगा, यानी कि ये लगभग लगभग बेटा कैसे होगा, जो कक्षा ग्यारह का आपके पास क्या था भाई, स्टैट्स थी या सांख्यिकी थी, और उसके अलावा तीसरा पेपर जो आपके पास है वो बिजनेस कम्युनिकेशन या कंप्यूटर एप्लीकेशन, इन दो में से चॉइस है, कोई सा एक सब्जेक्ट आप इसमें ले सकते हो और आपका पहला सेमेस्टर क्या हो जाएगा बेटा, कंप्लीट हो जाएगा। जैसे ही आप दूसरे सेमेस्टर में पहुंचोगे, यहां से है बेटा इंपॉर्टेंट चीजें जो कि बेटा आपको पढ़नी है या फिर जो मैं आपको पढ़ाऊंगा वो है आपके पास सेकंड सेमेस्टर से। सेकंड सेमेस्टर में क्या है बेटा आपके पास, बिजनेस मैनेजमेंट। बिजनेस मैनेजमेंट, इसमें लगभग ये पूरा ट्वेल्थ की बीएसटी है, ट्वेल्थ क्लास की बीएसटी है बेटा। कक्षा ट्वेल्थ में जो हमने बिजनेस मैनेजमेंट पढ़ा था बेटा, वो वाली बिजनेस यहाँ पर हम पढ़ेंगे। ट्वेल्थ क्लास में व्यवसाय अध्ययन पढ़ा था, ठीक है, वो इसके अंदर पढ़ेंगे। उसके अलावा फाइनेंशियल अकाउंटिंग, फाइनेंशियल अकाउंटिंग ये दूसरा पेपर आपके पास होगा, ये है पढ़ने वाला पेपर, बट इसमें भी इलेवेंथ का बहुत सारा पार्ट है, फाइनेंशियल अकाउंटिंग में ट्वेल्थ तो नहीं, लेकिन इलेवेंथ का बहुत सारा पार्ट बेटा आपको यहाँ पर मिलेगा। जैसे बेटा वही कैश बुक है, फाइनल अकाउंट है, डेप्रिसिएशन है, ये सब चीजें बेटा आपको फाइनेंशियल अकाउंटिंग के अंदर मिल जाएगा जो आपने इलेवेंथ के अंदर पढ़ी थी। तीसरा है कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग, और इस बार कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग आपके पास चॉइस नहीं है, ये आपको लेनी ही पड़ेगी। यहाँ पर कंप्यूटर के बारे में नहीं पढ़ना, कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग के बारे में पढ़ना है। तो तीन आपके पास एक कंपलसरी है, तीन एग्जाम। और चौथा फिर से वही, इन दो में से एक चॉइस होगी, एसेंशियल ऑफ ई कॉमर्स और बिजनेस इकोनॉमिक्स। जो भी दोनों में आपको सही लगता है, बिजनेस इकोनॉमिक्स आप ले लो तो ज्यादा बेटर है, ठीक है। एसेंशियल ऑफ ई कॉमर्स के वैसे ई कॉमर्स भी कुछ बुरा नहीं है, आप ई कॉमर्स भी ले सकते हो। तो सेकंड सेमेस्टर में आपके पास चार एग्जाम होंगे, यानी कि ये मानकर चलो कि फर्स्ट ईयर में बेटा आपको सात एग्जाम देने हैं, तीन फर्स्ट सेमेस्टर में और चार बेटा आपको देने कौन से, सेकंड सेमेस्टर में। तो इस तरह से बेटा आपका फर्स्ट ईयर कंप्लीट हो जाएगा। बीकॉम बहुत ईजी है, घबराने की आवश्यकता नहीं है। कंप्लीट syllabus आप हमारे यहाँ पर कर सकते हैं। आप चाहो तो हमारे बीकॉम वाले ग्रुप से जुड़ सकते हो, ताकि आपको कंप्लीट नॉलेज, कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिलती रहे बीकॉम के बारे में और आपको पीडीएफ मिलते रहे आपके syllabus के बारे में। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और सेमेस्टर नंबर थर्ड पर चलते हैं बेटा। तीसरे सेमेस्टर में हमें क्या पढ़ना है, हमें पढ़ना है बेटा कंपनी लॉ। तीसरे सेमेस्टर में बेटा कंपनी लॉ, ये चूंकि आप इलेवन ट्वेल्थ के अगर स्टूडेंट हो तो आप इसके बारे में बहुत ज्यादा नहीं जानते होंगे। इसमें नॉर्मली क्या होता है, जो कंपनी एक्ट है उस कंपनी एक्ट 2013 के बारे में यहाँ पर डिस्कस करना है। और कॉस्ट अकाउंटिंग, ये भी बेटा आपके syllabus, चूंकि इलेवन ट्वेल्थ में अभी आपको इतनी नॉलेज नहीं है कि कॉस्ट अकाउंटिंग क्या होती है बेटा, उसके बारे में डिस्कस करेंगे जब आप थोड़ा सा आगे बढ़ जाओगे। उसके अलावा एक फिर से आपको चॉइस करनी होगी बिजनेस रेगुलेटरी फ्रेमवर्क या इन्वेंट्री मैनेजमेंट के अंदर, ये दोनों ही अच्छे syllabus हैं। और सबसे प्यारा है आपका फोर्थ, जहां पर आप पढ़ने वाले हो income tax, fundamental of marketing और डिजिटल मार्केटिंग। ठीक है बेटा, तो इस तरह से आपके पास ये सेकंड, थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर था। फिफ्थ सेमेस्टर में आप कुछ जीएसटी के बारे में पढ़ोगे, कॉर्पोरेट अकाउंटिंग के बारे में पढ़ोगे, ठीक है बेटा, बिजनेस फाइनेंस के बारे में पढ़ोगे, principle of practical of insurance के बारे में पढ़ोगे, मॉनेटरी थ्योरी पढ़ोगे बेटा। तो आपका जो थर्ड ईयर है और उसका फिफ्थ सेमेस्टर बेटा, उसमें बहुत सारे एग्जाम है। और सिक्स सेमेस्टर में अगर बात करें तो फिर से बेटा यहाँ पर आपके पास लगभग तीन एग्जाम इसके अंदर भी आपके पास होंगे ही होंगे। तो यहाँ पर आपके पास सिंपल है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बीकॉम का कंप्लीट syllabus बेटा और सभी के सभी जो आपके पास सेमेस्टर हैं उनका मैं आपको कराऊंगा, आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, वो कंप्लीट आपको कराया जाएगा। अगर कुछ दिक्कत आती है आप व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं कि सर हमारे syllabus में ये दिक्कत आ रही है, हमें एग्जाम में ये दिक्कत आ रही है, उसका भी सॉल्यूशन आपको कराया जाएगा। चलिएगा, अगर आपको मेरी बात समझ आती है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आती तो इसमें ईश्वर अल्लाह क्या करें, मेरी ही गलती होगी बेटा कहीं। चलिएगा, जय हिंद, जय भारत।